नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी बच्चों? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। बच्चों, आज आप लोगों की रीजनिंग की क्लास है और ये क्लास हम आप लोगों को रिकॉर्डिंग मोड में दे रहे हैं क्योंकि गांव पे आए हुए हैं और गांव पे घर पे आज पूजा चल रहा था, तो हम सोचे आप लोगों की क्लासेस ऑफ न रहे, तो आप लोगों की जो क्लासेस है वो कंटिन्यू चलती रहे, इस वजह से हम रिकॉर्डिंग कर दे रहे हैं क्योंकि रात में समय मुझे नहीं मिलेगा आप लोगों की आज लाइव क्लास लेने के लिए, क्योंकि बहुत से लोग भी आए हुए हैं और मंदिर पे आज पूजा चल रहा है, तो हम सोचे आप लोगों की क्लासेस ऑफ न रहे और क्लासेस चलती रहे। तो आज आप लोगों की रीजनिंग की क्लास है, बहुत ही शानदार और जबरदस्त क्लास होने वाली है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। क्वेश्चन हम आप लोगों के लिए प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं, कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन आए हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में हमेशा देखने को मिलते हैं। तो सारे प्रश्नों को आप बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे, एक भी प्रश्न में आपको एक भी परसेंट का डाउट नहीं रहने देंगे, सारे प्रश्न को बहुत ही डिटेल में बताएंगे और सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड क्वेश्चन है, जैसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये क्लास आपके आगामी exam UP police constable, SSC GD और अदर एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। बच्चों, आप लोगों की रीजनिंग में प्रैक्टिस सेट आठ तक हुआ था, ये नौवां प्रैक्टिस सेट है, तो प्रैक्टिस सेट आपकी कंटिन्यू रहेगी। डेली आठ बजे जो क्लास चल रही है, आठ बजे आपकी क्लास चलती रहेंगी, बस आप लोग मन लगा के अच्छे से पढ़िए। तो चलिए आज की क्लास को बच्चों हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आप सभी स्टूडेंट देखेंगे आप पहला क्वेश्चन, ये पहला क्वेश्चन एनालॉजी का है बच्चों और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन हम आपको बता दें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न ऐसे बहुत बार एग्जाम में देखने को मिले हैं और ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे भी जाते हैं। प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। क्या रहा है, आठ का संबंध अट्ठाईस से है तो सत्ताईस का संबंध किससे होगा? तो आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है प्रश्न में, इसमें बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। प्रश्न में क्या बोला है, आठ का संबंध किससे है, अट्ठाईस से है, तो पूछ क्या रहा है, सत्ताईस का संबंध किससे होगा, यानी इन चार विकल्प आपके सामने दिख रहे हैं, आठ है, अट्ठाईस है, चौसठ, पैंसठ, इनमें से किससे होगा ये पूछ रहा है। कुछ नहीं करना है प्रश्न में, देखिए करना क्या है। आप देखिए आठ को अट्ठाईस हम कैसे लिख सकते हैं, आप बोलेंगे सर तीन गुना करेंगे और प्लस कर देंगे क्या, चार, ठीक है, ऐसे ही। लेकिन आप आगे देखिएगा सत्ताईस का भी क्या करेंगे, तीन गुना, सत्ताईस या कितना हो जाएगा इक्यासी, और प्लस क्या करेंगे, इसमें भी तीन गुना प्लस चार करेंगे तो इक्यासी चार पचासी, लेकिन पचासी किसी ऑप्शन में नहीं है। देखिएगा सारे बच्चे समझने का प्रयास करेंगे तो सत्ताईस इक्यासी, इक्यासी चार पचासी, पचासी ऑप्शन में नहीं है, यानी तीन गुना प्लस चार पे ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है। तो क्या कर सकते हैं, देखिए कोई प्रश्न होना तो जरूरी नहीं है कि गुना ही कर देने पे क्या हो जाएगा, आंसर आएगा, कुछ और दिमाग लगाएंगे। अगर ऐसे नहीं हो रहा है तो कुछ और दिमाग लगाएंगे और क्या सोच सकते हैं।
और ये सोच सकते हैं कि या तो कुछ जोड़ा है, 20 जोड़ा है, तो इसमें भी 20 जोड़ देंगे तो 47 होगा, 47 भी नहीं दिख रहा है। और क्या हो सकता है, या तो संख्या ये स्क्वायर है, क्यूब है, या स्क्वायर के करीब है, क्यूब के करीब है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अगर थोड़ा सा बच्चों आप दिमाग लगाएं तो ये जो संख्या है ये 2 का क्यूब है, ये जो संख्या है बच्चों 3 का क्यूब प्लस 1 है, मतलब ये 2 का क्यूब क्या होता है, 2 का क्यूब मतलब 2 का पावर 3, 2 गुने 2 गुने 2, 2 दूना के 4 दूना के 8, ठीक है। इसी प्रकार से 3 का क्यूब 3 त्रिके नौ त्रि सत्ताईस और एक जोड़ देंगे तो हो जाएगा 28। ऐसे ही अगर हम आगे बात करें बच्चों तो ये क्या है, 3 का क्यूब है, 3 का क्यूब, 3 तरीके नौ त्रि सत्ताईस, समझ रहे हैं। ऐसे देखिए 2 से ये क्या हुआ था, 3 हुआ था, मतलब इसमें देखें तो प्लस वन हुआ था, तो आगे क्या होगा, 3 से प्लस वन यानी 4 का क्यूब होगा और प्लस वन होगा। क्यों? क्योंकि 2 का क्यूब आगे 3 का क्यूब प्लस वन, तो यहां 3 का क्यूब तो आगे 4 का क्यूब प्लस वन, तो 4 का क्यूब 4 चौको 16 चौको चौसठ, चौसठ में एक जोड़ देंगे पैंसठ। क्या पैंसठ किसी ऑप्शन में है? तो देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में मौजूद है 65, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप सारे बच्चे सॉल्व कर लेंगे। इसी के साथ अब नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलेंगे। देखिए बच्चों, एक भी परसेंट का आपको डाउट लग रहा है कि सर प्रश्न को और अच्छे से समझा दीजिए, डिटेल में समझा दीजिए, नहीं समझ में आया नीचे कमेंट कर दीजिएगा, क्वेश्चन को दोबारा हम समझा देंगे। बशर्ते मन लगा कि आप सीखेंगे, चीजों को सीखेंगे, समझेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको एक ही बार में समझ में आ जाएगी। अच्छे से पढ़िए, मन लगा के तैयारी करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरा जो आपके सामने दिख रहा है ना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और ऐसे प्रश्न हम आप लोगों को कराए हैं और ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में देखने को मिलते हैं। प्रश्न बोल क्या रहा है देखिएगा, बी से ए अधिक अमीर है, ए से सी अधिक अमीर है, सी से डी अधिक अमीर है तथा ई सबसे अधिक अमीर है, तो मध्य में कौन है? आप लोगों को कुछ दिन पहले प्रैक्टिस सेट में ही बच्चों कराए थे लंबाई के आधार पे, ए से बी लंबा है, बी से सी लंबा है, सी से डी लंबा है और डी जो है वो एफ से छोटा है। ऐसा कुछ क्वेश्चन आप लोगों को कराए थे, याद होगा। देखिए लंबाई के आधार पे क्वेश्चन हो, वजन के आधार पे हो, ये अमीर गरीब की बात कर रहा है, मतलब यहाँ पे जो ज्यादा धनीवान धनीवान धनवान व्यक्ति हो, मतलब जो ज्यादा को रिप्रेजेंट करेगा उसको हम ऊपर रखेंगे, जो कम को उसे हम नीचे रखेंगे। तरीका बताए थे, इसमें आप लोगों को बड़ा छोटा का सिंबल नहीं लगाना है। देखिए जो इसमें जैसे अमीर की बात कर रहा है, जो ज्यादा अमीर होगा उसको ऊपर, जो कम अमीर होगा यानी थोड़ा सा मतलब इससे कम अमीर है तो नीचे, जो सबसे कम अमीर है उसको सबसे नीचे, जो सबसे ज्यादा अमीर है उसको सबसे ऊपर रखेंगे। ठीक है, बस ऐसे अगर आप रख रहे हैं तो प्रश्न का आंसर तुरंत आएगा। देखिए प्रश्न का आंसर कैसे आएगा हम आप लोगों को समझा रहे हैं, एक सेकेंड आप देखेंगे। प्रश्न में बोला है बी से ए अधिक अमीर है, बी से ए अधिक अमीर है, बी से क्या है ए अधिक अमीर है, तो ए बी के ऊपर होगा। फिर कह रहा है ए से सी अधिक अमीर है, ए से क्या है? सी अधिक अमीर है, तो सी को ए के ऊपर रखेंगे। फिर बोल रहा है सी से डी अधिक अमीर है, सी से डी अधिक अमीर है, तो डी इससे ऊपर हो गया। फिर बोला है तथा ई सबसे अधिक अमीर है, मतलब ई क्या हो जाएगा? सबसे ऊपर हो जाएगा। कौन? ई। अब देखिए बोल रहा है तो मध्य में कौन सा है? मध्य मतलब क्या होता है? मध्य मतलब बीच, बीच मतलब पांच लोग हैं, दो ऊपर से छोड़िए, दो नीचे से छोड़िए, मध्य में है कौन? सी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी में लिखा है सी। आंसर सी मत दीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी में लिखा है सी, इसलिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और आज की जो क्लास में हम क्वेश्चन करा रहे हैं ना, इन क्वेश्चन को पहले आप सॉल्व करिएगा, ये नहीं कि फटाफट देख रहे हैं सर सॉल्व करते जा रहे हैं, हम देख रहे हैं। ये क्लास आपकी कम समय की है, ठीक है। तो इसे क्या करना है ना, फटाफट आप अपने नजरों से देखते जाइए और सॉल्व करते जाइए। वीडियो को पॉज कर लीजिए, टेस्ट के तौर पे ये क्लास को ले लीजिए और अपने आप से सॉल्व करिए। चलिए आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। देखिएगा ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं। क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों को अर्थपूर्ण अनुक्रम में व्यवस्थित करें और नीचे दिए गए विकल्पों में सबसे उपयुक्त अनुक्रम का चयन करें। अब देखिए व्यवस्थित क्रम में लगाना है कॉलेज, बच्चा, ये बच्चा है, बच्चा, वेतन, स्कूल, नौकरी। तो आपको ये बताना है ना इसको व्यवस्थित क्रम में हम कैसे व्यवस्थित करेंगे, ठीक है। क्या होगा, मतलब पहले क्या आएगा, कॉलेज या बच्चा या वेतन या स्कूल या नौकरी, सबसे पहले क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे कॉलेज भी है, स्कूल भी है, तो पहले स्कूल जाया जाता है या कॉलेज जाया जाता है, और कौन जाएगा, बच्चा जाएगा या वेतन जाएगा या नौकरी जाएगा। ऐसे आपको सार्थक क्रम में व्यवस्थित करना है। तो वीडियो को पॉज करके अपने आप से कोशिश करिए तो सॉल्व करने का। देखिए प्रश्न में ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, प्रश्न बहुत ही आसान है। सबसे पहले जो क्रम होगा वो होगा बच्चा। बच्चा का क्रम क्या है, दो। बच्चा कहाँ जाएगा, बच्चा पहले वेतन पाएगा या नौकरी, बताइएगा। बच्चा सबसे पहले जाएगा स्कूल, टू के बाद क्या हो जाएगा, फोर। टू फोर से कौन सा ऑप्शन स्टार्ट है, एक ही ऑप्शन दे लेंगे, ऑप्शन नंबर बी को आंसर बना लेंगे, लेकिन बट समझिए, बच्चा गया स्कूल, स्कूल के बाद से बड़ा हो गया तो गया कॉलेज, कॉलेज का क्रम क्या है, एक। अब कॉलेज के बाद से क्या होगा, उसकी हो गई नौकरी, क्रम क्या है, पांच। और नौकरी के बाद उसे क्या मिलेगा, वेतन यानी सैलरी जो है वो है तीन, यानी इसका जो सार्थक क्रम होगा two four one five three. तो two four one five three देखेंगे किस ऑप्शन में है, two four one five three option number B में मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
और उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप सारे बच्चे सॉल्व कर लेंगे। क्लास अच्छी लग रही है तो आज की क्लास को आप सभी के सभी स्टूडेंट लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल नोटिफिकेशन के लिए ऑन कर लीजिए। डेली ये क्लास आप लोगों के लिए एट पीएम यानी रात आठ बजे चलती है। आठ बजे कॉपी पेन लेके बैठ जाया करिए और जब तक एग्जाम है तब तक पढ़ लीजिए, सिलेक्शन होगा, पक्का होगा, गारंटी के साथ होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखेंगे question number four. Question number four देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर भी काफी इंपॉर्टेंट है और सेट पैटर्न का क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में देखने को मिलते हैं और ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए पेन उठाने की जरूरत ही नहीं है। क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में ऑर्डिनरी को one two four six, one two four six seven nine two three लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में radian R A D I A N को किस प्रकार लिखा जाएगा, ये बोल रहा है। देखिएगा बच्चों, इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए ये नहीं कि पहले ऑर्डिनरी को इधर लिखेंगे फिर नंबर लिखेंगे, रेडियन को इधर लिखेंगे नंबर, नहीं, टाइम वेस्ट नहीं करना है। प्रश्न बहुत ही आसान है। क्या है प्रश्न में, देखिए प्रश्न में कुछ भी नहीं है। यहां पे आप देखेंगे ऑर्डिनरी को नंबर में लिखा हुआ है, ठीक है, तो और उसके बाद से रेडियन, आप ये देखेंगे क्या रेडियन के अक्षर ऑर्डिनरी में मौजूद है, मतलब रेडियन में आर है ए है, तो ऑर्डिनरी में आर है ए है। फिर देखेंगे डी आई ए है, देखेंगे डी आई और ए तो यहां पे फिर मौजूद ही है, फिर एन है, देखेंगे एन भी है। मतलब ऑर्डिनरी के अक्षरों से रेडियन जो शब्द है ना बनाया जा सकता है। जब बनाया जा सकता है तो प्रश्न हो गया वेरी सिंपल, यानी जिस अक्षर के लिए कौन सा अंक यूज किया है, जो सा अंक, उसी अंक को हम लिख देंगे। कहने का मतलब ये है बच्चों, यहां पे आप देखेंगे तो आप देखेंगे ओ के लिए टू लिखा, ओ के लिए वन, आर के लिए देखेंगे टू लिखा है, यहां पे भी टू दिख रहा है ना, तो यहां पे भी देखेंगे आर है। यहां पे देखेंगे आप बच्चों डी है तो डी के लिए फोर लिखा है, और आई के लिए क्या लिखा है सिक्स, एन के लिए क्या है सेवन, समझ रहे हैं, सही सबके लिए है। और हम लोगों से पूछ क्या रहा है, लास्ट में वाई है थ्री है, तो आप यहां देखिए आर है ना, आर के लिए देखिए आर है कहां, आर आप देखेंगे लास्ट से दूसरा है या इधर से देखेंगे दूसरा है, तो इधर से दूसरा या इधर से दूसरा, यानी आर के लिए टू। और ए के लिए क्या है, ए कहां है, लास्ट से तीसरा, एक दो तीन नाइन, यानी इसके लिए हो जाएगा नाइन। फिर उसके बाद से बच्चों क्या है डी, डी कहां है, डी तीसरा है ना इधर से, यानी कि इधर से तीसरा है, तो आप इधर से तीसरा देखेंगे फोर, तो ये हो जाएगा फोर। फिर उसके बाद से आई है, आई कौन सा है, चौथा है, तो दो दो चार, यानी हो जाएगा सिक्स। उसके बाद से क्या हो जाएगा उसके बाद से ए है, ए के लिए बच्चों लिखा क्या है, लास्ट से तीसरा है ना, लास्ट से तीसरा यानी नाइन लिखा है, यहाँ पे भी नाइन तो यहाँ पे भी नाइन। फिर उसके बाद से क्या है, एन, एन कहाँ है, एन देखेंगे दो दो चार पांचवा है, यानी कि दो दो चार पांचवा, यानी एन के लिए सेवन। इसका आंसर क्या होगा, two nine four six nine seven, two nine four six, two nine four six nine seven. Option number क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी सही, two nine four six nine seven. बस बस कुछ नहीं करना है, जिसके लिए, जिस अक्षर के लिए जो अंक है वो लिख देना है और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। हाँ बच्चों बहुत से सोच रहे होंगे कि आज पूजा किस चीज की है, पता ही है बाईस जनवरी है, राम जी की पूजा चल रही है, ठीक है। चलिए तो ये चीज इसी वजह से हम आप लोगों की क्लासेस रिकॉर्डेड दे रहे हैं ताकि आप लोगों की क्लासेस ऑफ न रहे, पूजा भी चलता रहे, पढ़ाई भी चलती रहे, सब कुछ चलता रहे, ठीक है, और सिलेक्शन भी होता रहे बच्चों, ठीक है। तो मन लगा कि आप लोग पढ़ते रहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। देखिए बच्चों यहाँ पे एक सीरीज श्रृंखला चल रहा है और यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन मार्क है, श्रृंखला आगे तक चली है, क्वेश्चन मार्क बीच में है, तो आपको बताना है कौन सी संख्या यहाँ पे आएगी। और ऐसे प्रश्न हम आपको पहले भी कराए हैं, दिमाग लगाइए क्या हो सकता है। आप सीरीज के संख्याओं को गौर से देखिए, ध्यान से देखिए। सीरीज की संख्याएं हैं पांच, फिर है तेरह, उसके बाद से क्या है उनतीस, फिर है क्वेश्चन मार्क, फिर क्या है एक सौ पच्चीस है, फिर उसके बाद से दो सौ तिरपन है। तो क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा ये बताना है। तो दिमाग देखिए क्या हो सकता है, पांच से तेरह हुआ तो पांच तिहाई पंद्रह माइनस दो, तेरह तिहाई उनतालीस, नहीं दो नहीं, ऐसे नहीं, पांच दुना के दस तीन तेरह, तेरह दुना के छब्बीस तीन उनतीस, अच्छा एक सौ पच्चीस दुना के दो सौ पचास तीन, बहुत आसान है। वीडियो को पॉज करके अपने आप से कोशिश करिए, फटाफट क्लास होने वाली है। देखिए पांच से तेरह है तो पांच दुना के दस प्लस तीन, दो गुना प्लस तीन तेरह हो गया। तेरह से उनतीस है, तेरह दुना के छब्बीस और छब्बीस में तीन जोड़ेंगे तो उनतीस, उनतीस से आगे बढ़ जाइए बच्चों, उनतीस अगर करें उनतीस गुने दो, उनतीस दुना के अंठावन, अंठावन में तीन जोड़ेंगे तो इकसठ हो जाएगा। चलिए अगर इकसठ से आगे बढ़े, इकसठ गुने दो प्लस तीन, इकसठ दुना के, इकसठ दुना के एक सौ बाईस और एक सौ बाईस तीन एक सौ पच्चीस, बहुत अच्छे, एक सौ पच्चीस दुना के दो सौ पचास और प्लस तीन दो सौ तिरपन, यानी क्वेश्चन मार्क पे सिक्सटी वन, सिक्सटी वन है कि नहीं है, ऑप्शन नंबर पहले में मौजूद है, तो ऑप्शन नंबर पहला क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बस। और बहुत से बच्चे क्या होते हैं ना, जब क्वेश्चन देखते हैं कि बीच में क्वेश्चन मार्क आ गया, कैसे होगा, बीच में क्वेश्चन मार्क है, ये तो बहुत कठिन है। बहुत कठिन नहीं है, जब आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे ना तो आगे का दिमाग फटाफट ऐसे ही लगने लगता है। तो आप लोग चीजों को समझिए, और मन लगा के पढ़िए और अपने सिलेक्शन को क्या करिए, सुनिश्चित करिए और कोशिश करिए कि ज्यादा से ज्यादा जो समय आपका है ना वो पढ़ाई में लगे, क्योंकि पढ़ाई से ही सिलेक्शन होना आप सभी को पता है, इसलिए मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। चलिए इसी के साथ हम चलेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले एक बात और आप लोगों को बता दें बच्चों, यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए SSC maker के द्वारा आप लोगों के लिए बुक ला दी गई है, ठीक है। बहुत ज्यादा आप लोगों की डिमांड थी कि सर यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए बुक कब आएगी, बुक कब आएगी, तो बुक अवेलेबल है आप लोगों के लिए, अमेजन पे है, बुक्सकेप पे है, ठीक है। हाँ, फ्लिपकार्ट पे भी आजकल मैं आप लोगों के लिए करा देंगे, हर जगह मौजूद है। आप बुक्सकेप से ले लीजिए, वहां पे आप लोगों को बुक ये सस्ती मिल जाएगी, 199 की ये बुक मिल जाएगी, जिसमें बच्चों बुक की ये आपको बता दे बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसमें लिखा गया है। और इस बुक में हम आप लोगों को बता दें इसमें 10 जो है ना और प्रीवियस ईयर पेपर है, सॉल्व पेपर है और 5 प्रैक्टिस सेट है, ये भी सॉल्व है, ठीक है। मतलब टोटल 15 इसमें पेपर दिए गए हैं और ये आपकी तैयारी को में चार चांद लगाने वाला काम करेगा, मतलब जो आपकी तैयारी है उसको बेहतर करेगा। आप एक टाइम सेट करके इन सेट को लगाइए और अपनी तैयारी को और जबरदस्त कर लीजिए। लास्ट के दिन में आप लोगों के लिए मॉक टेस्ट जैसे है ना, आपका एग्जाम ऑफलाइन होने वाला है, ऑनलाइन तो हम लोग आप लोगों के लिए मॉक टेस्ट करा ही रहे हैं, ऑफलाइन होने वाला है, इसलिए हम लोग ऑफलाइन आप लोगों के लिए बुक प्रोवाइड कर दिए और आप भारत के किसी भी कोने में है आप तक ये बुक पहुंच जाएगी, ठीक है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। आप प्ले प्ले स्टोर पे जाके ऐप डाउनलोड कर लेंगे SSC maker का, तो ऐप पे भी जाएंगे तो पहले ही आप ऊपर जो स्लाइडर चलता है फोटो, उस पे भी क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट बुक वाले लिंक पे पहुंच जाएंगे। और बुक आप लोगों के लिए आप देखेंगे, अपना पिन कोड डालेंगे, 2-4 दिन 5 दिन के अंदर आपके घर पे बुक आ जाएगी बहुत ही आराम से। तो सारे बच्चे जो भी बुक से ले, बुक नहीं लिए हैं, बुक ले लीजिए और अच्छे से तैयारी कर लीजिए। लास्ट टाइम में ये आपकी तैयारी में बहुत ही बूस्टर का काम करेगा, बहुत ही बेहतरीन रहेगा। तो बुक से एक बार आप लोग जरूर पढ़िए। चलिए आगे बता दें आप लोगों के लिए यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है सिपाही बैच में, तो क्रैश कोर्स से जुड़ के पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। क्रैश कोर्स का रिवीजन भी साथ में करते रहिए, मन लगा के आप लोग पढ़ते रहिए। और SSC gd वाले बच्चों के लिए फौजी बैच चल रहा है SSC maker ऐप पे, सभी क्लासेस चल रही है, हर एक एग्जाम के लिए बेसिक से क्लासेस हम लोग दे रहे हैं। तो आप लोग मन लगा के तैयारी करिए, पढ़िए और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए। किसी भी बच्चों बैच में जुड़ने में आपको कोई समस्या आ रही है तो आप seven zero eight zero one zero eight triple five, ये SSC maker कस्टमर केयर का नंबर है, इस पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ अब हम चलेंगे कोई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर जो है ये 6 है। क्वेश्चन नंबर 6 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6। और ऐसे प्रश्न हम आप लोगों को पहले भी कराए हैं। क्वेश्चन एक निश्चित कोड भाषा में baby B A B Y को 20 लिखा जाता है और adults A D U L T S को 30 लिखा जाता है, उस भाषा में वुमेन को क्या लिखा जाएगा, वुमेन को क्या लिखा जाएगा पूछ रहा है। देखिए baby B A B Y, baby को क्या लिखा है 20, फिर उसके बाद से adult A D U L T S adults को क्या लिखा है देखेंगे हाँ एडल्ट्स को क्या लिखा है, थर्टी लिखा है। और उसके बाद से है women, W O M A N, हाँ वुमेन को, वुमेन को क्या लिखा जाएगा ये पूछ रहा है। तो बताएं, देखिए आप क्या कर सकते हैं, आप वीडियो को पहले तो पॉज करिए और अपने आप से कोशिश करिए सॉल्व करने का, क्या आप इस प्रश्न को सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। नहीं कर पा रहे तब देखिएगा कि कैसे सॉल्व हुआ, तब आपके दिमाग में ज्यादा बैठेगा। ठीक है, देखिए जब कभी भी बच्चों क्वेश्चन ऐसे आए, अक्षर देख रहे हैं चार है, नंबर इतना है, आप देखेंगे दो एक तीन तीन दो पांच और ये हो गया कितना वाई पच्चीस पांच तीस हो गया, लेकिन लिखा है बीस। फिर आप इधर देखेंगे बच्चों तो यहीं पे देखेंगे टी बीस हो गया, एस उन्नीस हो गया, एल बारह हो गया, तो बहुत ज्यादा होने लग रहा है और इसको तीस लिखा है। मतलब बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, प्रश्न को आप अच्छे तरीके से समझेंगे, ये नहीं कि इसकी नंबरिंग करने लगेंगे। हाँ नंबरिंग करने की इसमें जरूरत नहीं है, हम आपको बता रहे हैं। देखिए अगर आप इसे देखें तो ये वन टू थ्री फोर चार अक्षर है ना, और चार को हमें बीस करना हो तो पांच गुना करेंगे तो चार पच्चे, चार पच्चे क्या होगा, चार पच्चे बीस हो जाएगा। मतलब हम क्या किए हैं, पांच गुना किए हैं। ठीक है, देखिए समझिएगा बच्चे, सारे बच्चे अच्छे से समझेंगे, एक बार समझाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए टोटल कितने नंबर, एक दो तीन चार, और चार को लिख दिया बीस, मतलब पांच गुना किया है। ठीक है, इधर देखिए one two three four five six, six है, सिक्स को लिखा थर्टी, यानी क्या किया, पांच गुना छह पच्चे तीस, समझ रहे हैं। ऐसे ही one two three four five, five है तो क्या करेंगे, फाइव का फाइव टाइम, मतलब पांच गुना, पांच पच्चे पच्चीस, यानी क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा पच्चीस। ऑप्शन में है, हाँ है, ऑप्शन नंबर डी में मौजूद है, तो ऑप्शन नंबर डी सही। बस बहुत से बच्चे क्या करेंगे, बी दो नंबर पे, ए एक पे, बी दो पे, वाई पच्चीस पे, फिर उसके बाद से A one D four U इक्कीस, ऐसे नहीं करना है। आपको देखना है क्या ये इजी वे में हो जाएगा, आसान तरीके से हो जाएगा, आसानी से जब हो जा रहा है तो उसको कठिन बनाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, और कब आपको पता लगेगा कि ये आसानी से होगा या कठिनाई से होगा, जब आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे ज्यादा से ज्यादा। और हर क्लास की पीडीएफ आप लोगों के लिए बच्चों ऐप पे दिलाए हैं, SSC MAKER के ऐप पे, तो पीडीएफ वहां से डाउनलोड करके समय मिले प्रैक्टिस भी करते रहिए, पढ़ते रहिए। ठीक है, और बुक में जो आप लोगों के लिए प्रीवियस ईयर पेपर दिया गया है, मॉक टेस्ट दिया गया है, प्रैक्टिस सेट जो है उसे भी सॉल्व करिए। और ये जो समय चल रहा है इसमें आपको बस पढ़ना है, रिवीजन करना है, पढ़ना है, मॉक टेस्ट लगाना है, इधर उधर की काम छोड़ दीजिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण है। Question number seven most important है, पूछा गया है। क्वेश्चन है, अगर एम एक्स की बहन है और जेड पी की पत्नी है तो पी ए का, सॉरी देखिएगा, जेड पी की पत्नी है, पी ए का बेटा है, तो जेड का ए से क्या संबंध है, ये बोल रहा है जेड का ए से क्या संबंध है, मतलब जेड पी की पत्नी मतलब जेड फीमेल है, जेड का ए से क्या संबंध है, मतलब जेड ए की क्या लगेगी।
ये पूछ रहा है ब्लड रिलेशन क्या है। वीडियो को पॉज करिए और अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास करिए, क्या आप इस प्रश्न को सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। देखिए नहीं कर पा रहे हैं तब देखिएगा, आप कर ले रहे हैं तो पहले अपने आप से करिएगा, ठीक है। क्वेश्चन बोला है अगर एम जेड की बहन है, एम जो है ना ये क्या है, जेड की बहन है, बहन है एम, तो माइनस से प्रदर्शित करेंगे। कौन बहन है, एम बहन है, ध्यान दीजिएगा ये बहन है, किसकी बहन है, जेड की। फिर बोला है और जेड पी की पत्नी है, ये जेड पत्नी है, किसकी पत्नी है, पी की, ये पत्नी है, ध्यान दीजिएगा लिख दे रहे हैं, ये पत्नी है, एरो देखिएगा किसकी पत्नी है, पी की। आगे देखिएगा बोल रहा है पी ए का बेटा है, ये पी बेटा है, किसका बेटा है, ए का, तो ए से एक पीढ़ी नीचे। अब देखिएगा बोल रहा है तो जेड का ए से क्या संबंध है, क्या बोला है, तो जेड का ए से क्या संबंध है, मतलब ये जो जेड है वो ए की क्या लगेगी, तो देखा जाए तो जेड क्या है, ए का बेटा और बेटे की पत्नी, बेटे की पत्नी, बेटे की पत्नी को क्या बोलेंगे आप बताइए, बेटे की पत्नी को मतलब पुत्र की पत्नी, पुत्र वधु, बहू बोलेंगे, क्या बोलेंगे, बहू ही तो बोलेंगे। देखिए बहू किसी ऑप्शन में है तो देखेंगे पुत्र वधु लिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा, यानी ये क्या हो जाएगी, बहू हो जाएगी। क्या होगी, बहू, ठीक है, बहू बोलिए या पुत्र वधु बोलिए, ठीक है, बस आंसर, और इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। हाँ, उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगर आपको डाउट है, किसी भी क्वेश्चन में डाउट, कैसा भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को लाइव क्लास में दोबारा समझा देंगे। लेकिन उम्मीद करते हैं आपके अंदर डाउट नहीं होनी चाहिए, ठीक है, अच्छे से चीजों को समझ रहे होंगे। चलिए इसी के साथ अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। क्वेश्चन नंबर रहा एट। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट जो है ना वो काफी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं। तरीका आपको सीखना है, तरीका सीखेंगे तो पेपर में आप प्रश्नों को बड़े आराम से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, पांच मित्र ए बी सी डी और ई एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं। ई डी के ठीक दाएं ओर है और बी और, और बी ठीक बाएं है। देखिएगा यहां पे देखेंगे ई डी के ठीक दाएं है और बी ठीक बाएं है, अच्छा ठीक है। सी ए और डी के ठीक मध्य में है, ई के ठीक दाएं कौन है, ई के ठीक दाएं पूछ रहा है, क्या बोल रहा है, ई के ठीक दाएं कौन है, ये पूछ रहा है प्रश्न में कि यहां पे कौन है, यही पूछ रहा है ना। चलिए देखिए प्रश्न बहुत ही आसान है। देखिए प्रश्न देखेंगे आप बच्चे, पांच मित्र ए बी सी डी और ई एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं। दिशा आपको पता है कौन कौन से दिशा होती है, चार दिशाएं। ऊपर की तरफ उत्तर, जस्ट इसके नीचे, नीचे क्या हो जाएगा, दक्षिण हो जाएगा, दाहिने साइड में पूर्व होता है, बाएं साइड में क्या होता है? पश्चिम होता है। ऊपर की ओर मुंह होगी सबकी, क्योंकि क्या है, सभी लोगों की मुख है कहां? उत्तर की ओर, ठीक है। उत्तर की ओर कहने का मतलब है सबका बायां इस साइड, सबका दाहिना इस साइड होगा, ठीक है, ये चीज बोल रहा है। तो अब देखिए बोल रहा है ई डी के ठीक दाएं, ई जो है ना, ई जो है ना, ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे देखेंगे, ई डी के ठीक दाएं ओर है। ई कहां है? डी के ठीक दाएं ओर, ध्यान दीजिएगा, ई डी के ठीक दाएं ओर, मतलब डी के ठीक दाएं ओर ई है। डी का दाहिना किधर होगा? क्योंकि मुख सबका कहां है? ऊपर की तरफ है, उत्तर दिशा, उत्तर दिशा यही तो है, यही चीज समझना है। और ई कहां है? डी के ठीक दाएं ई। और इसके लिए बात होती है बच्चों, यहां दो शब्द आता है, एक आता है और एक आता है जो की। ये और बोलेगा तो और जो होगा ना, ये पहले की बात होगी। अगर यहीं पे रहता ना जो की, जो की रहता ना, तो ये दूसरे की बात होती, डी की बात होती। लेकिन बोल रहा है और, देखिएगा दाएं, सॉरी, और ये, ये और है यहां पे, दो सेकेंड बच्चों यहां पे देखेंगे, ये और है ना, ये और है, ये और, और जो बोला है ना, ये और, और पहले के लिए होता है, जो कि बाद वाले के लिए। देखिएगा बोला है ई डी के ठीक दाएं ओर है और बी ठीक बाएं ओर है। किसके बाएं ओर है, किसके बाएं ओर है, ध्यान दीजिएगा। और बी के लिख लीजिएगा, बी के, बी के बाएं ओर है, यहां लिखिएगा बी के, बी के लिख लीजिएगा, तब यह और स्पष्ट हो जाएगा। और बी के ठीक बाएं ओर है, बी के ठीक बाएं ओर, तो ये बी के ठीक बाएं ओर हो गया, ठीक है, ये बी के ठीक बाएं ओर हो गया। और देखिएगा प्रश्न है सी ए और डी के मध्य है। सी कहां है, सी कहां है, यहां पे आंसर आ गया है लेकिन पूरा बना देते हैं। सी ए और डी के मध्य है, सी कहां है, ए और डी के मध्य, मतलब मध्य मतलब इन दोनों के बीच। सी कहां है, ए और डी के मध्य है। बोला है ई के ठीक दाएं ओर कौन है, ये तो पहले ही हम लोग ला दिए थे, ई के ठीक दाएं ओर बी है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ऑप्शन नंबर सी में ही लिखा है बी, ठीक है। आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। आंसर आ गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, question number nine. Question number nine बहुत इंपॉर्टेंट है, तरीका सीखने की जरूरत है और ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आसान तरीका बता रहे हैं। क्वेश्चन है, दिए गए समीकरण को सही करने के लिए दिए गए विकल्पों में से कौन सी दो संख्याओं, अंकों को नहीं, अंकों को नहीं, संख्याओं को बोल रहा है, डिजिट नहीं, को आपस में बदलने चाहिए। देखिएगा, समीकरण को सही करना है मतलब बराबर में क्या लाना है, 560 लाना है। तो यहाँ पे बोला है किन दो अंकों को आपस में बदल दे। तो देखिए आपको एक तरीका बताए हैं, क्या बताए हैं, ऐसे मैथमेटिकल ऑपरेशन के कभी भी क्वेश्चन आए तो सबसे जो आसान तरीका होता है, और आप लोग देखे भी होंगे 90 से 95% जो क्वेश्चन होते हैं वो भाग वाले सिंबल से ही सॉल्व हो जाते हैं। लेकिन इसमें सिंबल बदलना नहीं है, नहीं बदलना है तो कोई बात नहीं, भाग के जो बगल में संख्या है ना उसी को देखेंगे किस ऑप्शन में, भाग के बगल में देखेंगे साठ दो, जिस ऑप्शन में साठ दो होंगे उसी को हम चेक करेंगे। पहले में देखेंगे साठ सौ है, साठ सौ बोल रहा है, देखिएगा साठ सौ बोल रहा है मतलब साठ की जगह पे सौ और सौ की जगह पे साठ, तो ये समीकरण बनेगा क्या, सौ भागे दो, सौ भागे दो। देखिएगा, या बोले तो तुरंत यहीं पे सॉल्व कर दे रहे हैं। देखिएगा पहले भाग करेंगे, ब्रैकेट वाला करेंगे, फिर उसके बाद से गुना जोड़ घटाओ, बोडमास रूल आपको पता है क्योंकि बोडमास रूल हजार बार बता चुके होंगे, ठीक है। तो पहले भाग, तो ये सौ को भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा पचास और गुने हो जाएगा तीन और माइनस का हो जाएगा साठ और प्लस का चार सौ बराबर क्या आना चाहिए, बराबर यहाँ पे प्लस का 400 बराबर आना चाहिए 560। तो देखिए 50 टी आई डेढ़ सौ हो रहा है, देखिएगा ये डेढ़ सौ हुआ और डेढ़ सौ और ये 400, ये कितना हो जाएगा डेढ़ सौ चार सौ, ये 550 हो जाएगा। और 550 में से बच्चों 60 घटाएंगे तो 560 होगा नहीं, यानी पहले से क्या हो रहा है आंसर नहीं आ रहा है, पहले से आंसर नहीं आया। अब बोला है 400 और 60, 60 की जगह पे 400 और यहां पे 400 की जगह 60। अब देखिएगा अब, अब जब सॉल्व करेंगे तो ये समीकरण बोलिए तो बना ही देते हैं, 400 भागे का 2, ठीक है, और गुने 3 माइनस 100 प्लस क्या है 400 बराबर है 560। बोडमास रूल के अकॉर्डिंग पहले ब्रैकेट वाला करेंगे, इसमें भाग है तो ये हो जाएगा 200 गुने का 3 माइनस का 100 और प्लस का क्या है, प्लस का है आ, प्लस का 60, ये प्लस का 60 होगा क्योंकि 400 की जगह पे हम क्या किए, हाँ ये प्लस का होगा 60 क्योंकि संख्याओं को बदले हैं, और प्लस का क्या हो जाएगा 60 बराबर आना चाहिए 560। अब चेक करेंगे तो दो तिहाई छह सौ, छह सौ और माइनस सौ और प्लस का 60 बराबर 560। जोड़ेंगे 660 में से 100 जा, 560 बराबर 560, 560 बराबर 560, यानी एलएचएस बराबर आरएचएस, लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, बायां पक्ष बराबर दाहिना पक्ष। समीकरण हुआ संतुष्ट। किस ऑप्शन से हुआ है? ऑप्शन नंबर सी बी से, तो ऑप्शन नंबर बी सही। देखिए तरीका आपको सीखना है, तरीका आपको सीखने की जरूरत है। एक चीज दो सेकेंड, हाँ तरीका आपको सीखने की जरूरत है। और यहां पे आप देखेंगे कि जो तरीका रहा वो यही रहा कि भाग वाले जो सिंबल है ना उसी के अगल बगल जो संख्याएं हैं ना उसी को हम क्या करेंगे, उसी को हम चेंज करने की कोशिश करेंगे। और उसी से देखें ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया, आंसर आ गया। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे।
और ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए इसी के साथ अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, ठीक है। प्रश्न में आपको डाउट है, नहीं समझ में आएगा तो आप लोग कमेंट करिएगा, बताएंगे, लेकिन डाउट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए question number ten. Question number ten, ऐसे प्रश्न हम आप लोगों को पहले भी कराए हैं, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्न हमेशा आते हैं। लॉजिक सीखना है, तरीका सीखना है, एक बार सीख लेंगे प्रश्न कैसा हुआ है आप सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन है, उस वेन आरेख का चयन करें जो निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है, गायक, पुरुष और भाई। वीडियो को पॉज करिए और एक बार आप अपने दिमाग से सोचिए, गायक, पुरुष और भाई के बीच वेन डायग्राम कैसा बनेगा। अच्छे तरीके से एक बार सोचिए और अपने दिमाग में आंसर रखिए, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। वैसे हम बता रहे हैं, आप लोग वीडियो को पॉज करके देखिए क्या लिखा है, गायक, पुरुष और भाई, इसी के बीच वेन डायग्राम बनाना है। तो देखिए वेन डायग्राम के प्रश्न कभी भी आए तो आपको करना क्या है, जो शब्द दिया गया है बस इन्हीं शब्दों पे विचार करिए कि एक दूसरे से कैसे संबंधित है। क्या गायक पुरुष हो सकता है? तो आप बोलेंगे हाँ, गायक पुरुष होते हैं, गायक गायिका, गायिका समझिए महिलाएं, लेकिन यहां गायक पुरुष होते हैं। क्या भाई गायक हो सकता है? तो बोलेंगे हाँ, भाई भी गायक होते हैं। सिंगर, जो सिंगर है, बहुत से बॉलीवुड सिंगर है, पंजाबी सिंगर है, भोजपुरी सिंगर है, इंग्लिश सिंगर भाई इंग्लिश में जो गाने गाते हैं, ठीक है। तो वो जो सिंगर है तो किसी के भाई भी तो हो सकते हैं। क्या सभी गायक भाई है, सभी गायक पुरुष है, या सभी पुरुष गायक है? ऐसा है नहीं, सारे पुरुष गायक नहीं हो सकते हैं, सारे भाई गायक नहीं हो सकते हैं। तो इसको वेन डायग्राम से कैसे प्रदर्शित करेंगे? तो एक चीज आप ये समझेंगे, क्या पुरुष भाई हो सकता है? अगर भाई है पुरुष ही होगा। जितने भाई हम जिसे भाई बोलते हैं, भैया बोलते हैं, बा, बाबू बोल रहे हैं, आप किसी को बोल रहे हैं छोटा भाई बड़ा भाई, वो पुरुष ही है। भाई बोल रहे हैं तो भाई नहीं बोल रहे, अगर बहन बोल रहे हैं तो फीमेल हो जाएगी। तो आपको इन्हीं शब्दों में आपस में सबको देखना है। एक बार आप गायक से पुरुष का, गायक से भाई का, एक बार पुरुष से भाई पुरुष में देख लेंगे तो आप ये देखेंगे कि पुरुष के अंदर क्या आएंगे, भाई। सभी के सभी जो भाई होंगे वो पुरुष होंगे, और कुछ पुरुष या बोले तो कुछ भाई गायक होते हैं। कुछ भाई क्या होते हैं, गायक। सभी के भाई जो होंगे गायक नहीं होंगे, तो कुछ भाई क्या होंगे, गायक। वेन डायग्राम में ऐसे कटेगा, या बोलेंगे कुछ पुरुष गायक या कुछ भाई गायक, तो ऐसे होगा कुछ भाई गायक बोलेंगे, सीधा जो सही रहेगा वो कुछ भाई गायक। वेन डायग्राम बनेगा ऑप्शन नंबर डी की तरह। अगर आपका ऑप्शन नंबर डी आंसर आया है तो आप सभी के सभी बच्चे क्या है, एकदम सही है। और उम्मीद करते हैं आप लोग इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो कैसा लगा आज का क्लास आप लोग कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा। क्लास अच्छा लगा है बच्चों तो आज की क्लास को आप लोग लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए और डेली क्लासेस को आप लोग ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए। और सभी बच्चे SSC MAKER ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस है। और यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए जो आप लोगों के लिए बुक आई है, उस बुक को एक बार एग्जाम से पहले जरूर पढ़िएगा, आपको बहुत फायदा उससे मिलेगा। आप देखेंगे उससे आपका एक तो टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा सही, और आप प्रश्नों को भी आप, आपको जो सॉल्व करना है ना समय के अंदर, वो भी हो जाएगा। और प्रीवियस ईयर के जब आप 10 सेट लगा के जाओगे ना, तो आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा कि क्वेश्चन कैसे आते हैं और कैसे सॉल्व करना है। और जो बुक में सोल्यूशन है ना वो बेहतरीन है। तो जो बुक आप लोगों के लिए बच्चों प्रोवाइड की गई है, इस बुक को आप लोग जरूर ले लीजिए। बुक कहां पे मिलेगा आप लोगों को बच्चों? बुक का लिंक जो है ना वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। हाँ, बुक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में। आप प्ले स्टोर से जाके ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप पे भी जाएंगे वहां पे भी बुक की लिंक मौजूद है, टेलीग्राम पे भी मौजूद है, ठीक है। वहां से बुक को ऑर्डर करिए, 2-4 दिन में आपके घर पे आ जाएगी और आप प्रैक्टिस करिए, मन लगा के पढ़िए और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए। तो कैसा लगा आज का क्लास कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा, और कितने क्वेश्चन आप लोगों ने आज की क्लास में किए हैं सही, ये भी कमेंट करके बताइएगा। क्लास अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है उन्हें भी बताइए, वो भी SSC MAKER से जुड़े, पढ़े और सिलेक्शन ले, क्योंकि SSC MAKER देता है quality oriented content, best content और 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो आप सारे बच्चे मन लगा के पढ़िए। चलिए, तो आज के सेशन को बच्चों यहीं तक रखेंगे, बाकी हम आपसे मिलेंगे कल 8 बजे। कल रात 8 बजे आपकी मैथ की शानदार और जबरदस्त क्लास होगी, सारे बच्चे जरूर जुड़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।